हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं useMutation hook in React Query. तो ये क्या होता है useMutation hook, चलिए सबसे पहले हम इसको कवर करते हैं। एंड बिलीव मी आपको बहुत मजा आएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने कंप्लीट डेफिनेशंस विथ सिंटैक्स रखा है एंड हम इसको पूरा प्रैक्टिकली करेंगे। लेकिन एक मेजर डिफरेंस है जो मैं चाहूँगा कि आप उसको कभी लाइफ में ना भूलें, and that is the difference between useMutation hook and then your useQuery hook. देखिए अगर आपको याद हो CRUD ऑपरेशन में क्या होता है, we have to create, read, update and then delete, ठीक है। जिसमें से क्रिएट हम नॉट क्रिएट, रीड वाला पार्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं। जहां पे अगर मैं आपको बताऊं सो यहाँ पे आप देख सकते हो how to fetch your API data. ये पर्टिकुलर एक जो वीडियो इसको चेकआउट कीजिए। हमने यूज क्वेरी की मदद से बहुत ईजिली मैंने दिखा कि कैसे आप डेटा को फेच कर सकते हो, array state and loading state यूं चुटकी में बना सकते हो। लेकिन CRUD में सिर्फ इतना तो नहीं होता होगा, हमें अब उस डेटा को कभी लेट से डिलीट करना पड़ गया, कभी अपडेट करना पड़ गया, कभी मुझे उसको अब, अ, क्रिएट भी करना पड़ गया, एक्स्ट्रा और ऐड भी करना पड़ गया। तो उन सभी चीज़ों में आपका यूज़ क्वेरी काम नहीं आता, वहाँ पे काम आता आपका useMutation hook. तो CRUD ऑपरेशन में चार चीज़ें होती है जिसमें से सिर्फ एक चीज़ जब आपको डेटा को फेच करना है सिर्फ पढ़ने के लिए, तब यूज़ क्वेरी हुक का काम आता है। बाकी जो तीन चीज़ें अपडेट करना, क्रिएट करना एंड then delete, वहाँ पे आपका useMutation. Mutation का काम ही यही है। म्यूटेंट, अगर आपने एक्समैन देखा होगा, वॉल्वरिन एंड ऑल, वो सारे क्या एक म्यूटेंट है, मतलब इंसान तो है लेकिन साथ ही साथ उन्होंने अपने आप को एक नए फॉर्म में डेवलप्ड कर दिया। वैसे जब हम डिलीट कर रहे हैं हम डेटा को चेंज कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं डेटा को हम चेंज कर रहे हैं, so mutate, that's why. So useQuery सिर्फ एक particular H T T P get method के लिए काम आता है एंड then useMutation आपका post, delete, update, put, patch उसमें काम आता है, ठीक है। आई होप ये क्लियर हो गया। एंड देन इसका सिंटैक्स देखो, बहुत Simple सिंटैक्स है इसका, अगर आप ध्यान से देखोगे तो, अ, बस इतना ही है। लाइक like, आप ये समझ लो अगर हम यूज क्वेरी कर रहे होते तो we need to pass the query key and then query function, but here we don't need to pass that, uh, query key या mutate की, कुछ भी। यहाँ पे हमें useMutation hook लगता है एंड हमें उस useMutation hook को एक फंक्शन देना मस्ट है, क्योंकि फंक्शन ही अगर आप नहीं दोगे तो बताओगे कैसे कि आपको डिलीट करना है, अपडेट करना है कि क्रिएट करना है। So that's why we need to pass one mutation function and then we have this optional configuration option जो कि बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। क्यों मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिए। We have on success, on error, on settled and then mutation key. तो, uh, ऑन सक्सेस का काम है कि हाँ अगर आपका ये जो कॉल बैक फंक्शन अगर सक्सेस हो जाता है देन ये जो है, uh, इसके अंदर आप जो भी फंक्शन या जो भी डेटा पास करोगे वो चल जाएगा। ऑन एरर अगर सपोज ये जो आपने फंक्शन किया था ये नहीं हुआ, सक्सेसफुल नहीं हुआ, ठीक है, या mutation फेल हो गई। ऑन सेटल एक callback function that runs regardless of success और फेलर। ये बहुत बार होता है कि लाइक अगर सक्सेस नहीं भी हुआ या फेलर नहीं भी हुआ तब भी कुछ ना कुछ है जो मुझे चलाना है। Then here we have on settled and then mutation key. देखो क्वेरी की भी था बट यहाँ पे ना आई I mean mean, जब हम यूज़ क्वेरी यूज़ कर रहे थे वहाँ पे we need to pass query key and query function no matter what, but here we have to only pass mutation key, I mean mutation function. But जो mutation की है वो इन्होंने ऑप्शनल में रख दिया, हाँ भाई आपको देना हो दो वरना मत दो। A unique key to identify the mutation in the cache, ठीक है। ऑलराइट, आई होप ये आपको पता चल गया। सो अब हम बिना किसी देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले गाइस आपको ये हमारा TanStack Query कैसा लग रहा है and finally use query and useMutation का आपको अगर डिफरेंस पता चल गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। आओ नेक्स्ट टारगेट है सेवन लाख सब्सक्राइबर, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, ठीक है। सो देख लीजिए कैसे होता है, simple है। Like we have this data pagination हम ऑलरेडी देख चुके थे, बहुत कुछ हम देख चुके हैं। मुझे सेकंड वाले को डिलीट करना है and within a few second boom guys see वो डिलीट हो गया, ठीक है। तो ये आज हमें देखना, तो हम कैसे इसको कर सकते हैं। And one more thing, one more thing and that is कि गाइस मैंने आपको ये पूरा का पूरा React राउटर डोम की मदद से भी ऑलरेडी करके बता चुका, आप यहाँ पे देख ही सकते हो। We have all the create operation, देखो यहाँ पे CRUD ऑपरेशन ये देख रहे हो। एंड इवन बेस्ट पार्ट, एक सेकेंड, बेस्ट पार्ट मैंने कंप्लीट एक वीडियो बना रखा कि React में आप Axios की मदद से कैसे ये सारी चीज़ें CRUD ऑपरेशन कर सकते हो, जिसमें पूरा दो घंटे का वीडियो है, ये एक ही के अंदर सब कुछ आपको मिल जाएगा, तो इसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो ये जस्ट अलग-अलग तरीके हैं, TanStack Query बस एक अल्टरनेटिव है कि हाँ और बेटर तरीके से आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। आप इसको लगे तो इसको भी एक बार चेक कीजिए, देन आप खुद कंपेयर कीजिए कौन सा सही लगता है आपको। तो मैं तो चलता हूँ अपने वीएस कोड एडिटर पे। So this is my code. अब ऑब्वियसली ये हमारा लिस्ट है, ठीक है, where we are getting a paragraph, uh, obviously ID, title and then body. अब यहीं पर ही what I will do कि, uh, एक काम मैं ये कर सकता हूँ एंड that is enabling के, uh, बाहर नहीं, चलो इसके बाहर मैं चलूँगा, I will put one button, है ना, जहाँ पे मैं लिख देता हूँ Simple, फिलहाल अभी के लिए जस्ट डिलीट, अभी मैं सिर्फ इतना लिख के छोड़ दूंगा। एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो क्या है ये, अच्छा या this is ours only, so we have this delete का बटन है। सो गाइस ये काम कर लेते हैं, अगर कोई डिलीट कर रहा है, ठीक है, let's do the alert, ID मुझे देनी पड़ेगी। एंड अगर मैंने यहाँ पे टेम्पलेट लिटरल्स यूज़ की तो it means कि मुझे यहाँ पे कुछ ऐसा करना पड़ेगा। Let's check it out, क्या ये हम कर सकते हैं, है ना। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, ओके हाई पोस्ट वन या Simple हाई पोस्ट टू, ये आता जा रहा है, ठीक है। तो आप क्या करो, आप फैट एरो फंक्शन बना दो, तो कंट्रोल एस सेव कीजिए, यहाँ पे आइए, डिलीट पे आइए, ओके हाई पोस्ट टू, यहाँ पे आप देख सकते हो high post and then two दिख रहा है। आ, इसको ओके कर देता हूँ। इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे we are getting a high post one. तो ठीक है, मेरा ये काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, चलो ठीक है। फिलहाल इसको एज it is रखो, अभी हम इससे मतलब नहीं है, अब थोड़ा सा समय इसके लिए। बट अब सबसे पहले we need to create that mutation वाला फंक्शन, ठीक है। तो, आ, अब अलग-अलग तरीके आप चाहो तो इसको एक सेपरेट कंपोनेंट आप बना सकते हो, एल्स आप रहने दीजिए, हम यहीं पर ही चलते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे to, uh, delete the post, ठीक है, इस तरीके से। चलो ये मैं कर देता हूँ। चलो ठीक है, मैंने इसको रेड कलर में कर दी गाइस ताकि थोड़ा सा मज़ा आए कि हम यहाँ पे क्या करें, ठीक है। तो देखो useMutation, ठीक है, द मोमेंट मैंने ये लिखा सबसे पहले तो again we need to import this useMutation hook from our TanStack React Query no matter what. इसके अंदर we need to pass one function and always make sure इधर आपका वो यूज़ क्वेरी हो या आपका useMutation हो, आपको ऑब्जेक्ट पास करना है। उस ऑब्जेक्ट में नो मैटर व्हाट आपका एटलीस्ट एक mutation फंक्शन तो रहेगा ही रहेगा। एंड ये याद रखना mutation फंक्शन ये एक प्रॉपर्टी है एंड ये जो है ना आपका यही होना चाहिए mutation एफ एन। बहुत मैंने एक बार क्या गलती कर दी थी, मैंने फंक्शन लिख दिया था, ठीक है, सब कुछ सही था, मैंने ये mutation फंक्शन इस तरीके से लिख दिया क्योंकि हम तो बोलने को तो mutation फंक्शन ही बोलते हैं। एंड मैं पूरा सोचता रह गया भाई यार मैं तब से कर रहा हूँ, एरर ही आ रहा, मतलब कुछ हो ही नहीं रहा है, क्या हो गया। बाद में पता चला यार ये फंक्शन आपको फंक्शन ही लिखना है, मतलब होता ही है यार, ठीक है। तो इसको जो है प्रॉपर्टी का नाम एज इट इज लिखना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको एक फंक्शन कॉल करना है, simple है ना। आपको क्या फंक्शन कॉल करना है, मुझे डिलीट करके एक कोई भी फंक्शन उसको कॉल करना है। So let's go with a delete post, ठीक है, इस तरीके से, परफेक्ट। अब ऑब्वियसली किस फंक्शन को आप डिलीट करोगे वो हमें कैसे पता चलेगा, वो उसके लिए कुछ तो यूनिक आइडेंटिटी हमें लगेगी। And in our case that is nothing but the ID itself, right. तो वो जो आईडी है मुझे कहाँ से मिलेगा, तो मैं वो यहाँ पे पास कर रहा हूँ इस तरीके से आईडी, ठीक है। अब ये जो आईडी है मैं यहाँ पे गेट कर दे रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप कभी भी कोई भी फंक्शन क्रिएट कर रहे हो एंड उसमें अगर आप आर्गूमेंट पास करते हो तो ये ऑलवेज आपको मालूम है कि हमें इस तरीके से करना पड़ता है। अब इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपके मन में आ सकते हैं, दैट इज़ ये डिलीट पोस्ट वाला फंक्शन कहाँ से मुझे ये मिल रहा है, ठीक है। ये जो आईडी मैंने यहाँ पे पास कर दी, ये आईडी भी मुझे कहाँ से मिल रहा है। तो ये दो चीज़ों को मैं आपको बताता हूँ। डिलीट पोस्ट थोड़ा सा आप इंतज़ार कीजिए, बट हाँ ये जो आईडी है वो कैसे मुझे मिलता है मैं आपको बताता हूँ। अब देखो ये जो फंक्शन है, ठीक है, useMutation hook का, इसका कुछ तो डेटा होगा कहीं तो आप स्टोर करोगे, तो उसके लिए मैं डिलीट mutation करके एक फंक्शन बना रहा हूँ। बेसिकली कांस्टेंट वेरिएबल आप इसको कह दीजिए, ठीक है, मैंने ये बनाया, ठीक है, परफेक्ट। अब ध्यान से देखिएगा, ये जो डिलीट mutation है ना, तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आऊँगा ऑन क्लिक में, जहाँ पे पहले मैं ये कर रहा था, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं बेसिकली ये डेटा पास करूँगा डिलीट mutation. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो डिलीट mutation तो simple आपका एक क्या है, कांस्टेंट वेरिएबल है, जिसमें मैंने हुक्स पास किए useMutation एंड जिसमें मैं उस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ जो कि डिलीट कर देगा। नाउ ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंड दैट इज कि useMutation hook के अंदर जो फंक्शन है उसको कॉल करना है अगर आपको, तब हमें क्या करना पड़ता है, हमें जहां पे भी आपने उसको स्टोर किया है that is our delete mutation, Delete mutation dot we have a mutate function, उसके अंदर then we need to pass the ID. This is it. ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझने, and that is delete mutation. इस पर्टिकुलर कांस्टेंट वेरिएबल के अंदर हमने हमारा useMutation hook को क्या किया हुआ है, डिफाइंड किया हुआ है। useMutation hook के अंदर हमने एक फंक्शन को कॉल की है, उसमें हम एक आर्गुमेंट पास कर रहे हैं। तो delete mutation को जब आप इस तरीके से लिखते हो with the help of dot mutate function, मैं आपको बताता हूँ तो क्या होता है। देखिए ध्यान से, यहाँ पे है सब, आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, सब इधर ही देखो। ये जो mutate फंक्शन है is use to execute the mutation in React Query. The process is the same whether you are, अगर आपको डिलीट अपडेट क्रिएट करना हो यही सेम आपको करना ही पड़ेगा। वो जो भी कांस्टेंट वेरिएबल है डॉट mutate आपको कॉल करना पड़ता है। इससे क्या होता है, जब भी आप mutate फंक्शन को कॉल करते हो, ये React Query को बोलता है to run the mutation function defined inside the useMutation hook. UseMutation hook के अंदर जो mutation फंक्शन है उसको ये क्या करता है, I mean React Query को बोलता है कि आप उसको रन कर दो। This is needed because the mutation is an action that changes data, unlike queries which are used to fetch data and are often auto executed. So I hope आपको पता चल गया होगा, क्योंकि delete mutation क्या है, बस एक वेरिएबल था वो, तो उसके अंदर हमने डॉट mutate लिखा to call this particular mutate function, and ये जो आईडी है, अब आपका डाउट क्लियर हो गया, मैंने यहाँ पे पास कर दी। सो that's why मैं यहाँ पे वो आईडी इस तरीके से गेट कर पा रहा हूँ, ठीक है, परफेक्ट। सो इस तरीके से हम आईडी पास कर रहे हैं एंड वो आईडी यहाँ पे गई। अब सिर्फ बचा आपका डिलीट पोस्ट, तो इसको कॉपी कीजिए, आइए अपने A P I dot J S X file पे। सो गाइस इट्स simple, देखो क्या करना है, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट ये जो डिलीट पोस्ट है, एंड ऑब्वियसली हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, we are passing that argument, तो मैं यहाँ पे एज अ पैरामीटर उसको एक्सेप्ट कर रहा हूँ एंड मैं simple रिटर्न कर देता हूँ, we have this A P I dot. देखो डिलीट करना है, डिलीट करने के लिए कौन सी H T T P method use होता है, obviously it's your delete only, right. So delete, and सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब भी आप api के साथ खेलते हो ना, तो api ऑलरेडी uh, पहले से ही जब भी हम api क्रिएट करते हैं ना, ध्यान में रख के करते हैं कि आप इस पर डिलीट भी कर सकते हो, अपडेट भी कर सकते हो, पेजिनेशन का फंक्शनैलिटी भी कर सकते हो, वो सारी चीज़ें। सो, अगर आपको डिलीट करना हो किसी भी पोस्ट को, तो उसके लिए बस यही सेम पीस ऑफ कोड को कॉपी कीजिए एंड यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, दिस इज इट, और कुछ नहीं करना है, दिस इज इट. कोई भी पोस्ट के बाद अगर आप आईडी पास करते हो एंड अगर आप डिलीट एचटीटीपी मेथड का यूज़ करते हो तो वो पर्टिकुलर पोस्ट उस api से डिलीट हो जाएगा, ठीक है। बट इन our case हम जेसन प्लेस होल्डर के काम कर रहे हैं, जो कि मेरा अपना खुद का पर्सनल api नहीं है, तो हम उसको डिलीट तो नहीं कर सकते, बट इन रियलिटी वो डिलीट हो जाएगा सिर्फ हमारे सिस्टम के लिए, एंड then again हम उसको जब वापस रिफ्रेश करेंगे तो वो डेटा आ जाएगा। बट हाँ, फंडा यही है एंड आपको समझना ज़रूरी है। तो हो गया हमारा काम। अब बस ये जो delete post control space and मैंने कर ली गेट, यहाँ पे देखो डिलीट पोस्ट, कहाँ गया, ओ भैया we have this delete post, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस ये आपका काम कर रहा होता है। डेटा फेच करने के लिए यूज़ क्वेरी की हमें नीड है। उसके बाद जो बाकी के तीन ऑपरेशन बचते हैं CRUD ऑपरेशन में, उसके लिए आपको useMutation hook ही यूज़ करना पड़ता है, जिसके अंदर आपको mutation फंक्शन देना ही देना है, नो मैटर what, ठीक है। एंड किस तरीके से देना वो पता चल गया, एंड किस तरीके से आप उस फंक्शन को कॉल करोगे वो भी आपको पता चल गया, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करते हैं। I hope guys यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से समझ गया होगा, थोड़ा सा और बाकी है अभी, एंड आपका और डाउट क्लियर हो जाएगा। इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। कंसोल मैं अगर इस पर क्लिक करूँगा तो अगर आप नेटवर्क पे जाओगे तो देखो मेरा काम हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि गाइस वी आर डन, आप देख सकते हो डिलीट हो गई है, 200 सक्सेसफुल, मेरा काम हो गया, डिलीट हो गया, ये बहुत बराबर डिलीट हो चुका है, ऑसम, ठीक है। चलो अब प्रॉब्लम ये कि वो यहाँ से डिलीट नहीं हुआ लेकिन, ठीक है। अब अगर मैं रिफ्रेश करूंगा तो वापस तो वो तो फिर होने से रहा, क्योंकि द मोमेंट मैं रिफ्रेश कर दूंगा डेटा वापस आने वाला है, क्योंकि एक्चुअल api में हम डेटा डिलीट नहीं कर पाएंगे अगर वो किसी और का है। मैं अपना होता तो मैं कर चुका होता, ठीक है। सो अब द मोमेंट मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, api से तो डिलीट हो गया, बट मुझे मेरे सिस्टम पे, मेरे यूआई पे भी तो उसको दिखाना पड़ेगा ना कि डिलीट हो गया बोल के, तो वो मैं कैसे करूँगा। देखो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे आपको एक तरीका बताया था कि कैसे आप डिलीट कर सकते हो अपने सिस्टम से with the help of filter function method. Array में ऑब्वियसली हम फिल्टर यूज़ करेंगे एंड यहाँ पे भी करेंगे, वो बहुत ईजिली हमने डिलीट कर दी थी, तो इस वीडियो में है वो, ठीक है। मैं वो वीडियो इसलिए दिखाया ताकि आपको पता चले कि अच्छा एक्सियोस में ये इस तरीके से है, React Query में ये इस तरीके से है, React में वो इस तरीके से है, सभी अलग-अलग तरीके। अब मुझे बस आप एक चीज़ ये बताओ कि यहाँ पे ये जो डेटा मुझे मिल रहा है कहाँ से मिल रहा है। अब ये तो मत कहिएगा कि सर्वर का डेटा हम फेच कर रहे हैं, ऑब्वियसली सर्वर api का डेटा है वो तो है, बट जब, अ, एक बार आप फेच कर लेते हो उसके बाद जब आप वापस इसको रिफ्रेश करते हो तब कहाँ से आपको डेटा मिलता है बताइए। ऑब्वियसली React Query का यही तो एक एडवांटेज है कि वो बार बार api कॉल नहीं करता, आपके local cache पे जो डेटा है वहाँ से वो हमें डेटा प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है। local cache पे ये डेटा है, डेट्स वाई ये कभी लोडिंग स्टेज दिखता भी नहीं आपको, बहुत प्यार से आपको आपका डेटा दिखाई दे रहा है। तो मुझे अब किसी तरीके से मे-, मेरे local cache में जो डेटा है उसको मुझे डिलीट करना है, एंड मेरे local cache के अंदर बहुत सारे डेटा है, मुझे कैसे पता चलेगा किसको डिलीट करना है। Obviously again we have this unique identifier that is, uh, ID number, उसके बेस पे, ठीक है। अब सबसे पहला फंडा ये कि मुझे मेक श्योर करना है कि मुझे मेरा local cache का डेटा मिल जाए, वो मुझे सबसे पहले चाहिए, मुझे मेरा local cache डेटा चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, देखो यहाँ पे मैं वापस पीछे चलना चाहूँगा, यहाँ पे बहुत सा क्लियरली आप देख सकते हो, थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ, या परफेक्ट दिस वन, ये वाले लाइन को आप देखिए जरा एक बार क्या बोला गया है, ऑन सक्सेस, ये एक कॉल बैक फंक्शन है that runs when the mutation is successful. देखो हमारा डिलीट तो हो गया, तो मुझे अब इस कॉल बैक फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा, दैट इज ऑन सक्सेस, ठीक है। तो देखो कितना ऑसम है ये, राइट। आपको एक और न्यू चीज़ पता चल रहा है and that is ऑन सक्सेस। एंड इस कॉल बैक फंक्शन में भी गाइस देखो आपको देखो इस तरीके से इसको डिफाइन करना पड़ता है। एंड इसके अंदर आपको दो डेटा पास करना पड़ेगा। सबसे पहले तो एक डेटा, अब ये डेटा आप कुछ भी लिख सकते हो, इसका मतलब ये है कि आपको एक कंफर्मेशन मिलेगा कि हाँ सक्सेसफुल डिलीट हुआ या नहीं। एंड देन आपको एक आईडी पास करनी है। तो ये आईडी क्या करता है, आपको ये बताता है कि कौन सा आईडी है जिसको आपने डिलीट की, एंड ऑब्वियसली वो ये रहा ना आईडी है ना। एक काम करता हूँ ना, कंसोल डॉट लॉग, तो डेटा को आप ये समझ लीजिए कि जस्ट एक कंफर्मेशन कि स्टेटस कोड आ जाएगा, सक्सेस हुआ है या नहीं, और आईडी किसको आपने डिलीट करना चाहा था, ठीक है। अगर इतना रहता है खाली, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड अगर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे आता हूँ एंड मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, एंड बूम गाइस ये देखो आपको डेटा आ गया। तो डेटा में आपको डेटा, हेडर्स, रिक्वेस्ट, स्टेटस, तो data dot status if it's equal triple equal to two hundred then आप फर्दर और चीज़ें कर सकते हो। एंड टू आपको आ रहा वो आईडी का नंबर। तो आई होप आपको पता चल गया ऑन सक्सेस एक कॉल बैक फंक्शन है जिसके अंदर दो डेटा आपको पास करना ही है, दैट इज द डेटा, कुछ भी नाम आप रख सकते हो, जस्ट एक कंफर्मेशन कि सक्सेस हुआ या नहीं, and then we have this ID, ठीक है। तो इसको मैं हटा रहा हूँ। अब ऑब्वियसली जब ये सक्सेस हो जाएगा तब मुझे क्या करना है कि मेरे local cache के अंदर जो डेटा है ना उसको मुझे डिलीट करना है, जिस भी, जिसको भी यूजर ने क्लिक किया था। तो उसके लिए guys what we need to do, we have something called use query client, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। तो हमें क्या करना पड़ता है, मैं यहाँ पे चलता हूँ। देखो यूज़ क्वेरी क्लाइंट करके भी हमारे पास एक और हुक है, ठीक है, एक और हुक है, एंड उसकी जो भी वैल्यू होगी मैं कांस्टेंट वेरिएबल क्वेरी क्लाइंट को पास कर दूंगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, क्वेरी क्वेरी क्लाइंट जो है इसको कॉपी कर रहा हूँ ओवर here, राइट, इसके अंदर query client dot, so here we need to pass one method या फंक्शन सेट क्वेरी डेटा, ठीक है। So it's a query data not a queries data. अब इसके अंदर दो चीज़ें आपको पास करनी है। सबसे पहले एक एरे, बेसिकली एक एरे बोलने से भी आपको एक क्वेरी की पास करनी पड़ती है। तो आप ये समझ लीजिए with the help of this particular query client dot set query data आप local cache डेटा को एक्सेस कर सकते हो for a specific query key. इसका मतलब ये कि कौन से क्वेरी की का डेटा को आपको एक्सेस करना है, बिकॉज इन आवर केस फिलहाल अभी सिर्फ पोस्ट है। जब आप बड़े प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो आपके मल्टीपल क्वेरी कीज होंगे। आई मीन कौन से क्वेरी की के लिए आपको local cache में से डेटा को एक्सेस करना है। मैं बोलूँगा भाई ये जो api का कॉल आ रहा था पोस्ट वाली जो क्वेरी की थी मुझे उसको एक्सेस करना है, तो मैं ये जो क्वेरी की है इसको कॉपी करूँगा, ठीक है, यहाँ पे मैं इस तरीके से पेस्ट कर दूंगा, दिस इज इट. तो मुझे इस पर्टिकुलर क्वेरी की का जो local cache में डेटा है वो उसको मुझे एक्सेस करना है। उसके बाद गाइस मैं सिंपल एक फैट एरो फंक्शन यहाँ चला दूंगा। एंड अब आप ये समझ लीजिए कि जो फंडा मैं चाहता हूँ वही हो गया, मुझे मेरा डेटा मिल गया है। अब उस डेटा में मुझे सिंपल फिल्टर मेथड चलाना है, तो वो तो नॉर्मल है, ठीक है। सो करंट एलिमेंट, सो यहाँ पे I will go with return, अब तो ये नॉर्मल है गाइस, सिंपल। अगर डेटा होता है डॉट देन फिल्टर मेथड, ठीक है, एंड उसके अंदर भी सेम वही है। यहाँ पे एक आईडी, एक काम करता हूँ, पोस्ट आईडी लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। सो अब मेरा ये जो पोस्ट का आईडी है, if it is not equal to जो भी आईडी, ये वाली आईडी है, उसको रिटर्न कर देना। मतलब अब इस पर्टिकुलर फंक्शन में मैंने ये बोल दिया कि अगर ये सक्सेस होता है तो अब मुझे उन सभी डेटा को रिटर्न करना जो इस आईडी से मैच नहीं होता है। मतलब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही कि जो मैच हो गया उसको छोड़ के बाकी सारे रिटर्न कर दो, एंड वो रिटर्न जो है वो तो हम यहाँ पे लूप चला के दिखाई रहे। इसका मतलब क्या होगा, जो मैच किया वो वहीं पर ही छूट जाएगा, मतलब वो डिलीट हो गया, वो कभी दिखेगा नहीं हमें। तो यही फंडा है यहाँ पे, ठीक है गाइस। एंड या दिस इज इट, ये हो गया आपका। एंड आई होप आपको बहुत मजा आया होगा। अब फाइनली अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, डिलीट पे क्लिक करता हूँ, so three two one and boom guys. Okay, ये हुआ नहीं delete by the way, and what's the reason, let's check it out, है ना। कुछ ऐसा है यहाँ पे या यहाँ पे कुछ ऐसा है कि जो हमें ये पता नहीं चल पा रहा है। यहाँ तो कुछ नहीं है, इधर कुछ नहीं, नेटवर्क, नेटवर्क में तो सब बराबर है। ऑलराइट गाइस, तो आई जस्ट रियलाइज्ड हमने एक मिस्टेक ये कर दी है। जब भी आप करंट एलिमेंट को गेट कर रहे हो, ठीक है, तो करंट एलिमेंट में क्या है, in our current element we have this much data ना, आईडी भी है, टाइटल भी है, बॉडी भी। देखो ना, जब मैंने map, I mean map method चलाया था तो हमें आईडी, टाइटल एंड बॉडी को मैंने डिस्ट्रक्चर कर रखी है। मैंने यहाँ पे डायरेक्टली पोस्ट आईडी को ही आईडी से मिला दिया, जबकि in reality it's not a post ID. What I will do इसकी मैं यहाँ पे सिर्फ पोस्ट लिख दे रहा हूँ, ठीक है, पोस्ट डॉट आईडी। ये जो करंट uh, एलिमेंट है इसके अंदर तो मेरे चार पांच प्रॉपर्टी है ना, तो उसमें भी जो आईडी वाली प्रॉपर्टी है सिर्फ उसको मैच कराना है मुझे, आईडी से इसको मैच कराना है, इस तरीके से सिंपल डॉट आईडी लगाना था आपको और कुछ नहीं। अब अगर मैं यहाँ पे चलूँगा, so three two one and boom guys, से ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। तो फाइनली आई होप आपको पता चल गया होगा कि now with the help of TanStack Query कैसे आप कंप्लीट CRUD ऑपरेशन कर सकते हो, डेटा कैसे फेच कर सकते हो, पेजिनेशन कैसे कर सकते हो, एरर पेंडिंग स्टेज दिखाना बच्चों वाला काम था। एंड मैंने आज इस वीडियो में आपको ये दिखाया कि आप डिलीट कैसे कर सकते हो। ये एक बार फंडा थोड़ा सा आपको वेर्ड लग रहा होगा, आई नो, क्योंकि अगर हम नॉर्मल Axios या React में करते तो मुझे सिर्फ ये एक लाइन का कोड लिखना पड़ता। एंड क्योंकि मेरा वो जो सेट स्टेट वेरिएबल है यूज स्टेट का, जिसमें भी मेरा api का डेटा होता है, डेटा डॉट ये फिल्टर मेथड चला देता, मेरा काम हो जाता, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। बट यहाँ तो मुझे म्यूटेशन फंक्शन लिखना पड़ा अगर सक्सेस होता है, फिर बेसिकली मेरे को कैश का डेटा को एक्सेस करना पड़ा है ना फॉर दिस स्पेसिफिक क्वेरी की, फिर जाके मैंने ये इतना कुछ किया। बट वंस अगर आपको ये पता चल गया ना ये हो किस तरीके से रहा है, लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। क्योंकि चाहे अब वो अपडेट हो, चाहे वो अब आपको क्रिएट करना हो कुछ नया डेटा, यही सेम चीज़ है, बस यहाँ पे आपको अपडेट करना है इस जगह पे, इस जगह पे आपको चेंज करना है एंड आपका सारा काम हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे इंस्टेड ऑफ डिलीट आप लिखोगे पुट या पैच, या तो आप लिखोगे वो पोस्ट, है ना, सिंपल यही तो, और, और तो कुछ चेंज है ही नहीं, बाकी सब तो सेम ही रहेगा।
है ना। यहाँ पे भी बस वही है, mutate आपको लिखना ही है, ठीक है। सो यार दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। गाइस आपको वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section and also let me know in the comment section कि आपको TanStack Query में ये जो CRUD ऑपरेशन ये ज़्यादा प्रीफर लग रहा है, या मैंने ये जो वीडियो बनाया था जिसमें पूरा Axios की मदद से एक रेस्ट api के साथ पूरा CRUD ऑपरेशन करके मैंने बताया दो घंटे में, ये आपको ज़्यादा बेटर लगा। Let me know in the comment section, मुझे भी पता चलेगा कि आपको क्या पसंद आ रहा है, ठीक है। एंड या वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, पसंद आए तो डिसलाइक कीजिए, बट दोनों में से एक जरूर कीजिएगा। कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा, या अगर कुछ डाउट हो तो भी दोस्तों को भर भर के शेयर कीजिएगा। And our next target is seven lakh subscriber and we are very close to seven lakh subscriber. So अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.